एक बुढिया अपनी लली घर जा रही थी बीच रास्ते में भालू मिला भालू ने कहा मैं तुमको खाऊंगा बुढिया बोली ठीक है खाने से बहले समय दो भालू बोला ठीक है बुढिया बोली मैं अपनी लली घर जा रही हूं ये तीन महीने बाद आऊंगी मोटी ताजी कि नहीं होके तब खा लेना वालू ने कि ठीक है बुट्या चली गई फिर टैंसन के तो लल्ली बोली तुम मा पेड़ भड़के खाओ तो पेड़ भड़के खाने लगी फिर मोटी ताजी हुई तीन महीन हो गए तो तैयार हुई घर को जाने को तो उसकी लल्ली ने घड़ा वनवाया खूब बड़ा फिर उसमें बुढ़िया को बिठाल के लोड़का दिया फि उनने कहां इसमें कोन आ रहा है फिर उनने बीच रास्ते में फूटा गार दिया फिर मटका फूटा तो बोला बुढ़िया इतनी चलाकी सा आई हो इतनी मोटी हो के अफ तो मैं तुमें छोड़ू आना खाऊंगा तो बुढ़िया बोली रुको जरा मिजे पानी पीन दो त झाल